नमस्कार दोस्तों आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे यूटूब चैनल आउदेखाल मिक्स में आज मैं आप लोगों को ये जो पौधा दिखा रहा हूँ अभी आप जो देख पा रहे हो ये अकरकरा का पौधा है दोस्तों जंगली अकरकरा बोलते हैं इसे तुरन चमतकार दिखाता हो तुरन असर दिखाता हो तो वहाँ यही पौधा है इसे देख करके पहचान लीजिए आज मैं आप लोग को इसके बहुत अच्छे अच्छे लाजवाब और सधी प्रियोग बताऊंगा जिसका प्रियोग भी आप असानी से कर सकोगे और फायद कलर में है तो इस तरह स्याद दो तिन प्रकार की प्रजाथियां पाई जाती है जंगली अगर करा और इसके जो फूल देख रहे हो इसी फूल से आप तुरन चमतकार या फिर तुरन असर देख सकते हो इसके जो चोटे-चोटे फूल होते हैं इसको पाओडर भी बनाया ज जाता है या फिर पंचांग को भी कुट पीश करके लेप किया जाता है तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि इसका किस तरह से प्रियोग आप कर सकते हो कभी भी किसी भी भाई बहन को गले में खरास हो तो यह अकरकरा का फूल आप इकठा कर लीजिए और अकरकरा की फूल पालिए गरम करिए गरम करने के बाद जब पानी उबल जाए तो उस पानी को ठंधा कर लीजिए ठंधा करने के बाद इसे आप किसी बोतल में रख लीजिए और प्रती दिन इसके जो पानी है जिसे आप बाटल में रखे रहोगे उस पानी को प्रती दिन गरारे कीजिए इस इस तरह से गरारे करने पर किसी भी प्रकार की जो गले में दर्द रहता है या फिर गले का खरास रहता है जिनें स्वर्भंग कहा जाता है जिनकी अवाजें मोटी हो जाती है अवाज ठीक से समझ में नहीं आता है तो इस तरह की गले की इंफेक्शन गले की खराबी गले की खरास सभी समस्या को इस पानी से गरारे करने पर निस्चित रूप से ठीक कर देता है यहा अकरकरा का उबला हुआ पानी तो आप इस तरह से प्रियोग करके देख सकते हैं आपको निस्चित रूप से लाब मिलेगा अब मैं आप लोग को अकरकरा का दूसरा फायदा बता रहा हूँ जो की अपसमार मिर्गी रोग के लिए अचूक है अकरकरा के फूल एकठा करके उसका पाउडर कर लीजिए और इसके साथ जो घोडबच का कंद आता है जिसे घोडबच भी बोला जाता है तो ये गुडबच का कंद और अकरकरा समान मात्रा में लेकर के पौडर बना के बिला करके उस पौडर को प्रती दिन छोटे चम्मच में आधा चम्मच की मात्रा यदि किसी भी अपस्मार के रोगी को यानि म्रगी के रोगी को खिलाते हो तो निस्चित रूप से उसका मिर्गी जो है दस से पंद्रा दिनों में ही पूरी तरह से समापत होने लग जाएगा तो इस तरह से आप बच का पावडर बराबर मातरम मिला करके मिर्गी रोग को ठीक कर सकते हो अब दोस्तो तुरंट चमतकार दिखाने वाला मैं आपको एक इसका बहुत ही लाजवाब प्रियोग बता रहा हूँ अगर किसी को दांट में भयानक दर्द हो रहा हो तो तुरंट इसके फूल को अकर करके तोड़ करके मुह में चबाते रहिए इस तरह से चार-पांच फूल मुह में चबाने से या फिर एक ही फूल मुह में चबाने से दांट का जो दर्द रहता है वा सांथ हो जाता है और इस तरह चबाने से सिर्फ दांट का ही दर्द नहीं सांथ होता बलकि मुख की यानि पूरे मुह की सफाई हो जाती है कई लोग समझते हैं कि गुपका पान खाने से मुँझी सफाई होती है बबल गम चबाने से मुझी सफाई होती है लेकिन आप आईरवेट का अशली चमतकार देखना चाहते हो तो सिर्फ इस अकरकरा का एक फुल चबा करके देखिए आपको तुरंट चमतकार दिखेगा तु तोड़ा सा चर्परा भी लगेगा जिसके फलसरूप आपको बहुत अच्छे लाब मिलेंगे दोस्तों अब मैं आप लोग को इसका एक और चमतकार बता रहा हूं अचानक किसी के सर में दर्द होने लगता है आधा सिसी का दर्द रहता है या फिर माइग्रेन का दर्द रहता है और सर हमेशा घुमते रहता है चकर आने जैसा लगता रहता है तो इस तरह के माइग्रेन में आधासिसी के दर्द में सरदर्द की समस्या में आप तुरांत इसके पूरे पंचांग को तोड़ करके कूट पीस करके माथे पे लेप कर दीजिए और अराम से बैठ जाईए और फिर सो जाईए इस तरह से प्रियोग करने पर हमने इसका बहुत बार प्रियोग किया है और आज भी अचानक किसी को सर में दर्द होता है तो हम लोग यही बोलते हैं कि आप इसकर करा के पौधे को कूट पीस करके माथे पे लेप कीजिए इस तरह से कोई भी करता है तो उसके माथे का जो सरदर्द रहता है वो खतम हो जाता है और आधस इसी का दर्द होता है तो वह भी खतम हो जाता है माइग्रेन का दर्द भी धीरे धीरे चला जाता है अगर इस तरह से माथे में लेप करने के बाद इसके फूलों का रस दो चारबुन नाक में टपका दिया जाए तो और जल्दी तुरन फायदा होता है यानि एक दो मिनट में ही आपका दर्द खतम हो जाएगा सरदर्द कैसा भी हो खतम हो ही जाता है या अद्भूत परिक्षित अजमाई हुई प्रयोग है दोस्तो अब मैं आप लोगों को इसका एक लाजवाब अकर करा मिसरित एक अद्भूत प्रयोग बता रहा हूं जबर्दस्त नुस्खा बता रहा हूं जिस नुस्खे का आना चाहते हैं तो इस नुस्खे को बना करके आप प्रयोग करके देखिए आपको इतना ज़्यादा होगा कि मैं आपको क्या बताओं आप खुद प्रयोग करके देख करके आजमाई करके जान जाओगे तो दोस्तो इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको सबसे पहले अक अच्छे से लिख करके रख लीजिए और जितना मैं बता रहा हूं उतने ही आप मातरा में मिला करके बना करके प्रयोग करके देखिए अकर कर ले लिजी 10 ग्राम, सफिद मुशली 10 ग्राम, सतावर 10 ग्राम, लाउं 5 ग्राम, दाल चीनी 5 ग्राम, सुखा आवला 10 ग्राम, धनिया 5 ग्राम, काउच बीज 10 ग्राम, बबूल गोंद 10 ग्राम, लहसुन 5 ग्राम, और बर्गत का दूद एक छोटा चम्मच इस तरह से इतने समान को इकठा करके एक साथ उसकी कुटाई पिसाई कर लीजिए कुटाई पिसाई करने के बाद आप इसमें सहद या गुड मिला करके गोली बना लीजिए मटर के समान चोटा-चोटा इस तरह गोली बनाने के बाद अप सुबा साम गुनगुने पानी के साथ सेवन कीजिए यह गोली आपको लगबग आट से दस दिन के लिए है इतने मातरा को इकठा करके बनाई गई गोली आपको आट से दस दिन जाएगी आठ से दस दिन की ये गोली है अगर आपको अच्छा महसूस हो और फायदा होने लगे तो आप इसे महना दिन कंटीनिव इस्तेमाल करके ज़्यादा फायदा ले सकते हो और अपनी ताकत बढ़ा सकते हो छमता बढ़ा सकते हो तो इस तरह से यहाँ आकरकरा मिसरित महा सकतिसाले नुस्का है दोस्तो आप इसे प्रियोग करके खुस रहिए आज की वीडियो की जानकारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक जरू करें हमारे चैनल में पहली बार आया है तो सब्सक्राइब करके नोटिबी के सान ओन करके हमारे साथ जूड़े रहें क्योंकि हम आईसी ही नए नेवन अस्पती की नए नए जानकारियां हमिसा देते रहते हैं तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं किसी और अच्छी आउसाधी वीडियो के साथ तक तक के लिए अपना ख्याल रखिए खूस रहिए नमस्कार जाहिन जाच्छतिजगा